Hello students, this is MEGHA DODA. आज हम 28 से 30 October की Current Affairs को करेंगे, तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पॉइंट हमारे पास जो गिवन है वो है किस बैंक ने श्रीलंका में परिचालन बंद कर दिया है। Which bank has ceased operation in Sri Lanka? और वो कौन सा बैंक है हमारा? वो है आईसीआईसीआई बैंक है। कौन सा है? आईसीआईसीआई बैंक है, जिसने अपना कहाँ पे श्रीलंका के अंदर अपना काम बंद कर दिया है। ठीक है, अब इसके बारे में डिटेल देखते हैं। The monetary board of the central bank of Sri Lanka having considered the request made by the ICICI bank has granted approval to close down the business operation of the bank in Sri Lanka and cancel the license issued to it. ICICI Bank said in a regulatory filing. The director of bank supervision being satisfied with the bank complying with the terms and the condition imposed by the monetary board and the license issued to the bank to carry on banking business in Sri Lanka is cancelled with effect from 23rd October से बंद कर दिया गया। The private sector lender ICICI bank ने ये बात बोली है। ठीक है, अब आईसीआईसीआई बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? आईसीआईसीआई बैंक का हेडक्वार्टर है मुंबई के अंदर। ठीक है, इसके जो हमारे एमडी और सीईओ हैं, एमडी, एमडी और सीईओ जिनका नाम क्या है? संदीप बख्शी, जिनका नाम क्या है? संदीप बख्शी है। ठीक है, और आईसीआईसीआई बैंक की टैगलाइन क्या है? इस बैंक की टैगलाइन है हम है ना ख्याल आपका, हम है ना ख्याल आपका क्या है इस बैंक की, आईसीआईसीआई बैंक की क्या है टैगलाइन है। अब इसकी ट्रिक देखते हैं। श्री, श्री अब आईसी, श्री अब आईसी, यानी कि श्रीलंका में आईसीआईसीआई बैंक ने अपना क्या कर दिया है, वहां पे परिचालन बंद कर दिया है। ठीक है, चलो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास भारतीय मूल के वावेल राम कालावन किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? Wavel Ramkalawan of Indian origin has become the president of which country? और ये किस कंट्री के बने हैं? ये बने सेशल्स के क्या बने हैं, हमारे नए प्रेसिडेंट बने हैं। सबसे पहले इसकी कैपिटल और करेंसी क्या है? इसकी कैपिटल है विक्टोरिया और इसकी करेंसी क्या है? इसकी करेंसी है सेशल रुपीस। ये क्या है? इसकी करेंसी है। अब नीचे डिटेल देख लेते हैं। Indian India born Wavel Ramkalawan was elect, elected as the president of Seychelles. This is the first time the opposition candidate has won election in since 1977. ये क्या है? सेशल्स क्या है? एक आइलैंड है। Also it is home coral reefs, beaches and the nature reserve. The green turtle जो एंडेंजर्ड स्पीसीज है जो यहाँ पे इस आइलैंड के अंदर फाउंड की जाती है। ठीक है, अब इसकी ट्रिक देखते हैं। राम कल से यहाँ वापस नहीं आया। राम कल से यहाँ मैं लिख देती हूँ, राम कल से यहाँ वापस नहीं आया।
देखो राम और कल क्या बनेगा, राम कालावन, कालावन का नाम बनेगा, ठीक है। से सिलिचल्स के ये क्या बने हैं, राष्ट्रपति बने हैं। और वापस से इसका चाहो तो आप बना सकते हो, इनका नाम क्या है, वावेल है, ठीक है। चलो अगला पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास federation of Indian fantasy sports ने किसको अपना अध्यक्ष बनाया है? Who has been appointed the president of the federation of Indian fantasy sports. और इसके फैंटेसी की स्पोर्ट्स के कौन बने हैं, ये बने हैं हमारे बिमल जुल्का जी, जो क्या बने हैं इसके हमारे अध्यक्ष बने हैं। अब जो एफ I F S है, that is federation of Indian fantasy sports के बारे में डिटेल देखते हैं। Has announced the appointment of Bimal Julka as its chairman. In his new role Julka will work closely with the stakeholders to further strengthen the operating standards of the Indian sports industry. And ये है कौन, is an Indian यानी कि IAS ऑफिसर है, Indian administrative service officer of 1979 batch के। और इन्होंने किसको टेक ओवर किया, किसकी जगह पे लिए ये बने हैं, जॉन लुफ हैगन की जगह पे इन्होंने अध्यक्ष बने हैं। Who serve the chairman for the over three years के लिए रहे थे। Will assume the role of a strategic adviser रहेंगे और इन्होंने सपोर्ट किया था और collaborating with the relevant in international bodies in the industry, ठीक है। अब इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, एफ I F S का इसका हेडक्वार्टर है गुरुग्राम हरियाणा में। गुरुग्राम हरियाणा में क्या है, इसका हेडक्वार्टर है। अब इसकी ट्रिक देखते हैं। बाय गुरु स्पोर्ट्स खेल लो, बाय गुरु स्पोर्ट्स खेल लो तुम जाके, बाय से बनेगा बिमल जुल्का का नाम, जो क्या बने स्पोर्ट्स खेल लो, यानी कि federation of Indian fantasy sports के क्या बने, ये हमारे नए अध्यक्ष बने हैं, ठीक है। अगला नेक्स्ट है हमारे पास ऑडियो विजुअल हेरिटेज के लिए विश्व दिवस किस दिन मनाया जाता है? What day is the world day of for audio visual heritage celebrated? और ये दिन मनाया जाता है कब? 27 October को हम ये दिन मनाते हैं। The World Day for the Audio Visual Heritage, that is WDAH, provides an occasion to raise general awareness of the need to take urgent measures and to acknowledge the importance of the audio visual documents. इस साल की जो हमारी 2020 की इसकी जो थीम थी वो क्या थी? Your window to the world. ये क्या थी हमारी ऑडियो विजुअल डे की इस बार की हमारी 2020 की थीम थी, ठीक है। सारे डेट्स के पॉइंट कर लेते हैं, लास्ट में एक साथ ट्रिक देख लेंगे, ठीक है। चलो अगले देखते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास श्री गुरु तेग बहादुर की 400वीं जयंती मनाने के लिए गठित समिति की अध्यक्षता कौन करेगा? Who had the committee formed to commemorate the 400 birth anniversary of Shri Guru Tegh Bahadur ji? और इसकी जो आ, करेंगे अध्यक्षता कौन करेंगे, वो करेंगे हमारे मोदी जी, नरेंद्र मोदी जी करेंगे, ठीक है। हमारे यूनियन होम सेक्रेटरी कौन है? अजय कुमार भल्ला है, जो क्या रहेंगे, will be the member secretary of the high level committee. इस कमेटी के क्या रहेंगे, हमारे मेंबर रहेंगे। आपको पता है कि हमारे होम सेक्रेटरी कौन है, अजय कुमार भल्ला जी हैं। अच्छा, भल्ला जी से मुझे एक याद आया, चाइनीज प्रोडक्ट से रिलेटेड एक कमेटी बनाई गई है, चाइनीज प्रोडक्ट से रिलेटेड एक कमेटी बनाई गई है जिसके अध्यक्ष कौन है? अजय कुमार भल्ला जी हैं। जब हमने एक ट्रिक भी की थी कि घर के अंदर, अब अजय बोला घर पे ही मैं भल्ले बनाऊंगा, बाहर से नहीं लाऊंगा, यानी कि हमारे होम सेक्रेटरी अजय कुमार भल्ला जी है जिन्होंने बोल, जिनको क्या बनाया गया था, चाइनीज प्रोडक्ट्स के लिए एक कमेटी बनाई गई थी कि आपको चाइनीज प्रोडक्ट यूज नहीं करने हैं, जिसके लिए आप कमेटी के अध्यक्ष कौन है? अजय कुमार भल्ला जी है। अब इस पॉइंट के बारे में डिटेल देखते हैं। The centre on Saturday set up a high level committee headed by the Prime Minister Narendra Modi to commemorate 400 birth anniversary of Shri, Shri Guru Tegh Bahadur Ji. The mandate of the 70-member committee includes approval of policies, plans, programs and supervision and guiding the commemoration beside deciding broad dates for detailed program or celebration. Members of the committee में कौन-कौन आते हैं? हमारे former Prime Minister Manmohan Singh ji, Lok Sabha Speaker Om Birla ji, Union Minister हमारे राजनाथ सिंह जी, अमित शाह, नितिन गडकरी, निर्मला सीतारमन, हरदीप सिंह पुरी जी, पंजाब के CM Amarinder Singh, Chief Minister of Haryana उनका नाम है मनोहर लाल खट्टर जी, बिहार, उत्तर प्रदेश योगी आदित्यनाथ जी, वेस्ट बंगाल ममता बनर्जी, तमिलनाडु के पलानीस्वामी, महाराष्ट्र उद्धव ठाकरे और उत्तराखंड त्रिवेंद्र सिंह रावत, ओडिशा और राजस्थान। यहाँ के सारे मुख्यमंत्री भी क्या लेंगे, इसके अंदर पार्ट लेंगे और कमेटी के मेंबर्स रहेंगे। मेन पॉइंट इसके अंदर ये है कि कमेटी जो फॉर्म की गई है उसको हेड करेंगे नरेंद्र मोदी जी करेंगे, यानी कि हमारे अगर हेड की बात आती है तो नरेंद्र मोदी जी, और अगर हमारे सेक्रेटरी की बात आती है मेंबर सेक्रेटरी, तो इसमें कौन है, हमारे अजय कुमार भल्ला जी है। ठीक है, चलो अगला पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास असम अगार इंटरनेशनल ट्रेड सेंटर की नींव किसने रखी, जो देश में गोलाघाट जिले के दबी, दबी दुबी में अपना तरह का पहला केंद्र होगा। Who laid the foundation stone of Assam Agar International Trade Center, which is the first of its kind in the country, at Dabi Dubi in Golaghat district. और ये किन्होंने की, वहाँ के हमारे गवर्नर जी, किन, जिन, सॉरी, वहाँ के चीफ मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल जी। अच्छा, असम की बात हो रही है तो असम के यहाँ के जो गवर्नर है जिनका नाम क्या है, जगदीश मुखी जी। जगदीश मुखी जी क्या है, हमारे यहाँ के गवर्नर है। ठीक है, अब इस, इसकी डिटेल देखते हैं। Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal laid the foundation stone of Assam Agar International Trade Center, which is the first of its kind in the country. The state government decided to set up the trade center to promote the business potential of the farmers as well as the entrepreneur associated with agarwood plantation and trade in Assam. Speaking on the occasion, Chief Minister Sonowal expressed his gratitude to the people of the state for their cooperation that they have extended to the government and said that the Assam Agar International Trade Center would be a step toward making a self-reliant Assam. जिसके लिए इन्होंने क्या किया है, ये सेंटर वहां पे एस्टेब्लिश कर रहे हैं। ठीक है, अब इसकी ट्रिक देखते हैं। कसम से ट्रेड करूंगा, बस कसम से सिर्फ मैं ट्रेड करूंगा, यानी कि असम के अंदर अगर इंटरनेशनल ट्रेड सेंटर पहला बनाया जा रहा है, जो कहाँ बन रहा है, दबी दुबी गोलाघाट डिस्ट्रिक्ट के अंदर बन रहा है। ठीक है, चलो अगला पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरणों ने राजमार्ग बुनियादी ढांचे की बेहतरी के लिए अपनी विशेषज्ञता सा, साझा करने के लिए किस संस्थान के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? The National Highway Authorities of India sign pact with which institute to share their expertise for the betterment of highways infrastructure. जिसके साथ किए वो है हमारी आईआईटी जोधपुर है, ठीक है। Indian Institute of Technology Jodhpur and National Highway Authority of India have sign a pact to share their expertise for the betterment of highway infrastructure. अब जो ये सेरेमनी हुई है ये कहाँ पे हुई थी? आईआईटी कैंपस के अंदर, in the presence of institute जो वहाँ के जो डायरेक्टर है जिनका नाम है शांतनु चौधरी जी और Ajay Bishnoi, and project director of NHAI project implementation unit Jodhpur. यानी कि ये एग्रीमेंट किनके बीच में हुआ है? ये हुआ है शांतनु चौधरी जो आईआईटी के डायरेक्टर हैं और अजय बिश्नोई जो के हैं हमारे प्रोडक्ट डायरेक्टर हैं National Highway Authority of India के। As a part of the MOU, NHAI and IIT Jodhpur will work together in various domains including transportation, engineering, structural engineering, geotechnological engineering, hydraulic engineering, infrastructure system, earthquake engineering, urban and rural planning and disaster mitigation and management in with an objective of sharing, said Chaudhary ji. MOU will also facilitate undergraduate and postgraduate students of IIT Jodhpur to undertake fully paid internship in above this domain के अंदर, ठीक है। अब इसकी ट्रिक देख लेते हैं। जोधपुर की हाईवे पर रोड्स बहुत औसम बनी हुई है, यानी कि रोड से बनेगा highway. National Highway Authority of India और आईआईटी जोधपुर के बीच में क्या बना है? बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, हाईवे इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए क्या की है इन्होंने डील की है, ठीक है। अगला नेक्स्ट है हमारे पास जिला स्तर पर सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली के संचालन के लिए किस किस के लिए देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बन गया है? Which has become the first UT in the country to operationalize public financial management system at the district level. और वो कौन सा बन गया? वो है जम्मू एंड कश्मीर। इसके हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? लेफ्टिनेंट गवर्नर का नाम है मनोज सिन्हा जी। अब इसके बारे में डिटेल देखते हैं। To operationalize at district level with the e-inauguration of 8 district offices here by additional controller of account जिनका नाम है सुबोध कुमार माथुर, जिन्होंने बात बोली। The launch of these offices in Jammu and Kashmir will result in improved program administration and the management and direct payment to beneficiaries and greater transparency and accountability in use of public funds. Said nodal officer जो है यहाँ के शकील मकबूल, जो कौन है हमारे नोडल ऑफिसर है जम्मू एंड कश्मीर के, उन्होंने क्या बोला है? Highlighted the significance of Public Financial Management System that is PFMS in further improving accounts administration and congratulated State Director JK team Jammu and Kashmir team for taking initiative of operationalizing district program management unit despite the challenges in the wake up of COVID pandemic. ठीक है, अगला देखते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास हाल ही में SBI कार्ड ने किस शहर की मेट्रो के साथ साझेदारी में एक संपर्क रहित पार्टनरशिप कार्ड को लॉन्च किया है, एक कॉन्टैक्टलेस कार्ड को लॉन्च किया है। Recently SBI card launch a contactless multipurpose card in partnership with which metro, और इन्होंने कौन सी मेट्रो के साथ किया है, ये किया दिल्ली मेट्रो के साथ इन्होंने इसको लॉन्च किया है। अब इसके बारे में डिटेल देखते हैं। Is thoughtfully design for regular commuters of Delhi metro, SBI card said in a release. ये क्या है, मल्टीपर्पज कार्ड है which function as a credit card as well as metro smart card, offering the convenience and the safety associated with both in one card. मतलब दोनों फैसिलिटीज आपको एक कार्ड में दी जाएगी। The pure play credit card company से customers can apply for the combo card through the sales team present at metro station as well as online e apply platform on SBI card website. दोनों तरीकों से आप कर सकते हो। और इसकी एनुअल फी क्या रहेगी, 499 रहेगी। SBI कार्ड ने बात बोली है। कार्ड क्या बेनिफिट करेगा, card offer benefit such as 2000 bonus reward देगा and 50 cashback on the first auto top up transaction पे, और 10% का डिस्काउंट देगा मेट्रो ट्रेवल पे, और top up of card of 200 at an auto top up threshold of 100 as well as reward points दिए जाएंगे इसके अंदर। ठीक है, चलो अब इसकी ट्रिक देखते हैं। दिल्ली में सब पास कार्ड है, दिल्ली में सबके पास कार है, यानी कि सब और कार से क्या बनेगा हमारे पास, सब और कार्ड, मैंने कार्ड लिखा है ताकि SBI ने कार्ड लॉन्च किया है मल्टीपर्पज कार्ड, और सब पास दिल्ली में यानी कि दिल्ली मेट्रो के साथ इन्होंने एक समझौता किया है जिसके अंदर इन्होंने ये कार्ड मल्टीपर्पज कार्ड इश्यू किया है। ठीक है, चलो अगला है हमारे पास, किस एक्सचेंज ने छोटे और मध्यम उद्यमों और स्टार्टअप का समर्थन करने और एक्सचेंज पर अपनी लिस्टिंग को बढ़ावा देने के लिए entrepreneur chamber of commerce and industries के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? With exchange, which exchange has signed an agreement with an Entrepreneur Chamber of Commerce and Industries to support small and medium enterprises and startups and promote their listing on the exchange. और ये किसके साथ समझौता किया है, किया गया Bombay stock exchange that is BSE के साथ समझौता किया गया। बीएसई के जो हमारे चेयरमैन हैं जिनका नाम क्या है, जिनका नाम है S Ravi, to support small and medium enterprises के लिए to startup promote and the listing exchange. वही बात लिखी है जो ऊपर हमारे पास क्वेश्चन में आ चुकी है। ये क्या प्रोवाइड करेगा, ICCI offer assistance to BSE in evaluating SMEs and startup for the listing on BSE SME board. ये क्या हेल्प करेगा, to offer industry connection to respective BSE startup globally and support entrepreneurship nationwide through knowledge transmission and government announce program, acceleration fund, international presence and the global business relations. ठीक है, अब इसकी ट्रिक देखते हैं। बस अब बस अब तू कॉमर्स को प्रमोट कर, बस अब तू कॉमर्स को प्रमोट कर, यानी कि बीएससी और चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के बीच में एक एग्रीमेंट किया गया है ताकि ये जो स्मॉल एंटरप्राइजेज हैं और जो स्टार्टअप्स हैं उनको प्रमोट कर पाएँ। ठीक है, अगला है हमारे पास, हाल ही में किस राज्य ने राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में एटीएम माइक्रो एटीएम सेवा शुरू की है? Recently which state has launched the micro ATM services in the rural areas of the state? और ये कौन सी स्टेट ने की है? ये की है मेघालय की सरकार ने की है। मेघालय की बात हो रही है तो सबसे पहले मेघालय के हमारे जो सीएम है उनका नाम है कॉनराड, कॉनराड संगमा जी। और यहाँ के जो हमारे गवर्नर है जिनका नाम क्या है, जिनका नाम है सत्यपाल मलिक जी। इसकी ट्रिप मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। ठीक है, चलो अब ये इनिशिएटिव क्या है? This initiative, the initiative is being promoted by the Meghalaya State Rural Livelihood Society in partnership with the Meghalaya Rural Bank and the National Bank for the Agriculture and Rural Development, यानी कि नाबार्ड। ठीक है, मेघालय सीएम कौन है? कॉनराड के संगमा जी, जिन्होंने इस माइक्रो एटीएम सर्विस को लॉन्च किया है रूरल एरियाज के लिए स्टेट में। He distributed the handheld devices through which money could be uh, withdrawn to banking correspondent agents. ठीक है, अच्छा इसकी ट्रिक बता देती हूँ, वैसे बताने की जरूरत नहीं है। देखो मेघालय ने क्या लॉन्च किया, माइक्रो एटीएम सर्विस, यानी कि एम से माइक्रो, एम से मेघालय। ठीक है, अगला हमारे पास गिवन है which insurance company invested in World Bank sustainable development bonds and highlight support for the nutrition. पोषण के लिए विश्व बैंक सतत विकास बांड और हाईलाइट समर्थन में किस बीमा कंपनी ने निवेश किया है? और ये किसने किया है? निप्पो लाइफ ने इसमें क्या किया है? निवेश किया है। ठीक है, अगला देखते हैं, किस कंपनी ने दो और चौपहिया वाहनों बीमा पॉलिसी की पेशकश करने के लिए फिनटेक एग्रीगेटर फिनसर्व मार्केट के साथ साझेदारी की है? Which company has partnered with Finserv Market, a fintech aggregator, to offer two and four wheeler insurance policies? और ये किसके साथ की गई है? ये की है एको के साथ। इससे क्या होगा? Has made the insurance buying experience transparent, intuitive and effortless. ये क्या ऑफर करेगा? वैल्यू एडेड सर्विसेज करेगा, लाइक हैसल फ्री क्लेम्स करेगा, जीरो पेपर वर्क, वन आवर का पिकअप, थ्री डे का इंश्योरेंस एश्योरेंस क्लेम सर्वाइविंग और वन ईयर का रिपेयर वारंटी होगी। This is coupled with the option for the instant cash settlement for low value chains. Moreover customer can select कर सकते हैं zero depreciation as add on. They can make payment via wallet से कर सकते हैं, यूपीआई से, किसी भी सेफ कार्ड से। Policy will be emailed within two minutes और copy of the policy can also be downloaded from the Acko's your order page पे भी डाउनलोड कर सकते हो। फिनसर्व के जो हमारे मार्केट के सीईओ है, जिनका नाम कौन है, जिनका नाम है राकेश भट्ट जी, इन्होंने क्या बोला है? We are delighted to join hands with Acko. This strategic partnership help curate our offerings in the motor insurance space for the digital native users who want to insure their vehicles in a touch-free and a frictionless manner. ठीक है, अच्छा, अब फिनसर्व मार्केट के सीईओ का नाम बता दिया मैंने आपको, राकेश भट्ट है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है पुणे के अंदर। कहाँ पे है? पुणे के अंदर है। और अगर मैं एको की बात करूँ, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है मुंबई के अंदर। और अगर इसके जो हमारे हेड हैं या चेयरमैन है उनका नाम है वरुण दुआ जी। क्या है? वरुण दुआ जी। ठीक है, अब इसकी ट्रिक देखते हैं। आओ मार्केट और दो और चार व्हीलर ले जाओ, आओ मार्केट और दो और चार व्हीलर ले जाओ, यानी कि आओ, आओ से बनेगा एको, और टू व्हीलर के लिए फिनसर्व के साथ मार्केट, इन मार्केट के साथ क्या की गई है, इन्होंने पार्टनरशिप की है। अगले हमारे पास, हाल ही में किस पूर्व आईएएस अधिकारी और चोल इतिहास पुस्तकों के लेखक का निधन हो गया? Recently which former IAS officer and the author of Chola industry या चोल इतिहास हिस्ट्री बुक्स पास्ट अवे, जिनका नाम है बी वेंकटरमन, इनका क्या हो चुका है? देहांत हो चुका है। Some of the books that he had authored include Ladigam, a letter Chol temples, Temple Art under the Chola Queens and Rajeshwaram, the pinnacle of Chola art on the Thanjavur Brihadeeswar Mandir. ये इनकी क्या थी? फेमस बुक्स थी। ठीक है, अच्छा इसकी ट्रिक बता देती हूँ। वन में गया अपनी हिस्ट्री बुक्स लेकर, वन में गया, वन में गया अपनी हिस्ट्री बुक्स लेकर। अब देखो वन से क्या बनेगा, वेंकटरमन का बात हिस्ट्री बुक्स, यानी कि हिस्ट्री बुक के ऑथर जो आईएएस ऑफिसर भी थे जिनका देहांत हो चुका है। ठीक है, अगला है हमारे पास, हाल ही में महेश कनोडिया का निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? Recently Mahesh Kanodia passed away, he was related to which field? और ये क्या थे? सिंगर थे। ठीक है, और साथ ही साथ इनके ब्रदर का भी डेथ हो चुकी है जिनका नाम है Naresh Kanodia, his brother also passed away. और superstar of Gujarati cinema Kanodia has worked in over 100 films in career spanning several decades. He later joined politics and was elected as a B-, BJP MLA from the Karjan constituency between 2002 and 2007. यानी कि दोनों भाई गुजराती सिनेमा में जो फेमस थे महेश कनोदिया जी और नरेश कनोदिया जी, इनका क्या हो चुका है? देहांत हो चुका है। ठीक है, अगला है हमारे पास द फिक्सर उपन्यास का लेखक कौन है? Who is the author of the novel the the Fixer? इस उपन्यास के फिक्सर के जो हमारे लेखक हैं उनका नाम क्या है? सुमन दुबे है। The Fixer which promises to narrate a thrilling tale of an ex cricketer के बारे में बुक है टर्नर फिक्सर, किस तरह से वो एक क्रिकेटर फिक्सर बन जाता है। द डेब्यू नॉवल है ये हमारी सुमन दुबे की, will hit the stand on 26 October, announce publishing house Rupa. ये क्या है? ग्रिपिंग स्टोरी है 40 ईयर ओल्ड फेल क्रिकेटर की जिनका नाम है Neel Upadhyay ji, a cricketer turn fixer है ये, who find himself up, up against the wall when his family business takes an unfortunate turn. ठीक है, अब इसकी ट्रिक देख लेते हैं। डूब गया फिक्सर, डूब गया फिक्सर, यानी कि द फिक्सर जो नोवेल है वो किसकी है? दूब, यानी कि सुमन दुबे की क्या है वो हमारी नोवेल है। ठीक है, अगला, When is International Day of Diplomat observe? अंतरराष्ट्रीय राजनयिक दिवस कब मनाया जाता है? और दिन हम कब मनाते हैं? दिन मनाते हैं हम 24 October को दिन मनाते हैं। Celebration of International Day of Diplomat was started in Brasilia on 24th October 2017 by Indian point Abhay K. And since then, diplomats of several countries have participated in celebrating these, uh, the, uh, this day. The celebration aims to bridge the gap between the perception and the reality of diplomat life among the general public. उनके बारे में डिटेल गिवन है। उन्होंने क्या किया, going to post a short video करेंगे, शॉर्ट वीडियो पोस्ट करेंगे और text of what does it mean serving in different geographies, uh, geographics, navigating diverse culture, language among others, high point in their careers. While going, people are going to post their impressions of interacting with these. What do they, how do they help in safeguarding their interest, a poem on diplomat. They will be using hashtags use करेंगे International Diplomat Day and serving people globally while posting their messages. ठीक है, अब इसकी ट्रिक देखते हैं। अभी हमने एक दिन पढ़ा था ऑडियो विजुअल डे, वो हमारे पास कब था ऑडियो विजुअल वाला? वो था हमारे पास 27 October को। अब हमने क्या पढ़ा है? राजनयिक दिवस पढ़ा है। दोनों की ट्रिक देख लेते हैं। 24 को दीपू ने ऑडियो सेंड की अपनी, 24 को दीपू ने अपनी ऑडियोज, अपनी ऑडियोज सेंड की 27, यानी कि 27 को मनाते हैं ऑडियो विजुअल डे और 24 को दीपू यानी कि 24 October को हम क्या मनाते हैं? इंटरनेशनल डे ऑफ डिप्लोमेट्स मनाते हैं, यानी कि हम दोनों की ट्रिक हमने एक साथ कर ली है। ठीक है, अगला नेक्स्ट है हमारे पास 2020 FIM विश्व चैंपियनशिप ग्रैंड प्रिक्स के राउंड 12 में मोटो 3 वर्ग में जीत का दावा किसने किया है? Who claimed victory in the Moto 3 class in the round 12 of the 2020 FIM World Championship Grand Prix? और ये किसने जीता है? जीता है जोमे मासिया ने जीता है। ठीक है, होंडा मोटर राइडर है ये, claimed victory in Moto 3 class in round 12 जो वहां पे गिवन, और ये कहाँ पे हुई थी? मोटर लैंड आर्गन इन स्पेन के अंदर हुई थी। Beginning with his first World Grand Prix race in 1961 in the 125cc class of the Spanish Grand Prix, Honda has now achieved 800 Grand Prix, यानी कि अब तक कितने हो चुके हैं? इतने ग्रैंड प्रिक्स हो चुके हैं। अब इसकी ट्रिक देखते हैं। जाऊं मैं मोटरसाइकिल लेकर चैंपियनशिप में, जाऊं मैं मोटरसाइकिल लेकर चैंपियनशिप में, यानी कि जो माँ मासिया ने क्या जीता है इस बार का FIM वर्ल्ड चैंपियनशिप जीता है ग्रैंड प्रिक्स का, जो कहाँ पे हुआ था? जो हुआ था स्पेन के अंदर हुआ था। ठीक है, अच्छा स्पेन की कैपिटल क्या है? स्पेन की कैपिटल है हमारे पास मैड्रिड।
करेंसी क्या है? यूरो। ठीक है, अगला, किस भारतीय शतरंज खिलाड़ी ने हंगरी में Riga chess international festival tournament में खिताब जीता है? Which Indian chess player won title in the Riga chess international festival tournament in Hungary? और ये किन्होंने जीता है? लियोन लुक मेंडोंसा ने ये जीता है। ये कौन है? यंग इंडियन इंटरनेशनल मास्टर है। Earned his maiden grandmaster norm after winning the title in Riga Chess International Festival Tournament in Hungary. ये 14 ईयर ओल्ड की चौदह साल की सिर्फ हैं, चौदह साल के हैं। इन्होंने सिक्स गेम्स के अंदर जीता है। Drew two and lost one to emerge winners in 10 year player player field which included three GMS was played over the board. He secured seven points from nine round in the tournament, यानी कि इन्होंने सेवन पॉइंट सिक्योर किए हैं आउट ऑफ नाइन। अब इसकी ट्रिक देखते हैं। चेस के लिए, चेस के लिए तू डोन से मत लड़, तू डोन से मत लड़। चेस, चेस से क्या बनेगा हमारे पास? Riga chess international festival tournament. Don से मत लड़ क्या बनेगा? लियोन लुक मेंडोंसा का नाम बनेगा। ठीक है, अगला, हाल ही में तन्मय श्रीवास्तव ने किस खेल से संन्यास की घोषणा की है? Recently Tanmay Srivastava announce his retirement from which sport. उन्होंने किससे अनाउंस की है? ये इन्होंने की है क्रिकेट से की है। Mumbai batsman Tanmay Srivastava, who was part of India's under 19 World Cup winning team in 2008, announced his retirement from all forms of cricket. The 30-year-old left-hander played 90 first-class matches and secured 4918 runs, 10 centuries and 27 fifties to his name. He represented Uttar Pradesh and later caption, uh, captained Uttarakhand in domestic cricket. In the IPL, he turned up for the Kings 11 Punjab and now different Kochi Tuskers. और इन्होंने क्या ले लिया? रिटायरमेंट ले लिया। ठीक है, इसकी ट्रिक देखते हैं। वास्तव में छोड़ दिया उसने क्रिकेट, वास्तव में छोड़ दिया, वास्तव में छोड़ दिया उसने क्रिकेट, यानी कि क्रिकेट बैट्समैन जिनका नाम है तन्मय श्रीवास्तव जी, उन्होंने क्रिकेट से संन्यास ले लिया, रिटायरमेंट की अनाउंस कर दी है। ठीक है, अगला, ऑस्ट्रेवा ओपन डब्ल्यूटीए टूर्नामेंट किसने जीता है? Who won the Ostrava Open WTA tournament? और ये किसने जीता है? ये जीता है अर्नेस्ट सबलेंका ने ये जीता है और बेलारूस से बिलोंग करते हैं जिन्होंने ये जीता है। After beating her visibly struggling, जिनको हराया है उनका नाम है Victoria Azarenka. It was Sabalenka second title है दिस ईयर का after win of Qatar Open. इन्होंने पहले कतर ओपन जीता था फरवरी के अंदर, अब इन्होंने क्या जीता है? ओस्ट्रावा ओपन जीता है। और किसने जीता है? अर्न्या ने। ठीक है, मतलब ओ से ओस्ट्रावा, क्यू से कतर, ओ और क्यू सेम सेम से है, यहाँ से हम बना सकते हैं ये जीता है। और किसने जीता है? अरे, अरे से बन जाएगा, इनका नाम बन जाएगा। ठीक है, आप चाहो तो वैसे इसकी ट्रिक इस पॉइंट की बता देती हूँ। अरे सबर कर ओस गिरेगी, अरे अरे सबर कर ओस गिरेगी, अरे अरे से इनका नाम बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, सबर कर ओस गिरेगी, ओस से क्या बनेगा, Ostrava open WTA tournament, ओ से हमारे पास इसका कतर भी हम याद कर सकते हैं, ठीक है। अगला देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास कोलेन 2020 में अपना दूसरा एटीपी खिताब किसने जीता है? Who won his second ATP title in Cologne 2020, और ये किसने जीता है? अलेक्जेंडर ज़्वेरेव ने जीता है। इन्होंने अपना सेकंड टाइटल जीता है in the space of week with a quick fire 6-2 6-1 demolition of Argentina. और इन्होंने हराया किसका है? अर्जेंटीना से जो बिलोंग करते हैं डिगो वाट्समैन को हराया है। The German world number 7 had claim his first ATP. और ये कहाँ से, खुद कहाँ से, जर्मन से बिलोंग करते हैं, यानी कि जर्मनी से हैं खुद, ठीक है। अब इसकी ट्रिक देख लेते हैं। कोलिन ला अंदर से जेवर, कोलिन ला अंदर से जेवर, यानी कि कोलोन 2020 का एटीपी खिताब किसने जीता है? अलेक्जेंडर ज़्वेरेव ने जीता है, ठीक है। अगला, अगला है हमारे पास एचडीएफसी बैंक के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as a new MD and the CEO of HDFC Bank. HDFC Bank के हमारे नए सीईओ अपॉइंट किए गए हैं, जो पहले कौन थे? आदित्य पुरी जी, और अब कौन बने हैं? शशिधर जगदीशन जी हमारे क्या बने, इसके नए एमडी और सीईओ बने हैं। In a change of guard at the country's largest private sector lender, the RBI has approved the appointment of Shashidhar Jagdishan as a managing director of HDFC Bank. He replaced Aditya Puri, who retires on 26 October को रिटायर हो चुके हैं। और जगदीशन ने ज्वाइन किया था बैंक 1996 में as a manager in the finance division. और ये क्या बन गए थे, पहले बिजनेस हेड थे हमारे फाइनेंस में 1999 में, was appointed the chief financial officer थे हमारे एचडीएफसी बैंक के 2008 के अंदर, और अब 2020 के अंदर क्या बन गए हमारे इसके एमडी और सीईओ बन गए एचडीएफसी बैंक के। एचडीएफसी बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। इसकी टैगलाइन क्या है? वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड, ये क्या है, इसकी टैगलाइन है, ठीक है। अब इसकी ट्रिक देखते हैं। जागो एचडीएफसी बैंक बहुत अच्छा है, जागो एचडीएफसी बहुत बैंक बहुत अच्छा है, एचडीएफसी बैंक बहुत अच्छा है, मतलब तुम्हें पता नहीं है कि कितना अच्छा बैंक है ये, यानी कि एचडीएफसी बैंक जागो से जगदीशन, यानी कि एचडीएफसी बैंक के नए एमडी सीईओ का नाम है शशिधर जगदीशन जी, ठीक है। अगला, हाल ही में अल्फा कोंडे को किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त किया गया है? Recently Alpha Conde has been appointed as a new president of which country? और ये किस कंट्री के हमारे नए बने हैं? ये बने हैं गुयाना के हमारे क्या बने हैं, नए राष्ट्रपति बने हैं, ठीक है। अब इसकी ट्रिक, इसका पहले पॉइंट की डिटेल देख लेते हैं। इन्होंने क्या जीता है? गुयाना का प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जीता है, और किसको हराया है? सेल्यू डेलेलो को हराया है। वैसे हमारे पास सिर्फ हमें यह नाम याद रखना है कि इसके प्रेसिडेंट कौन बने हैं, ठीक है। अच्छा, इसकी हमारी कैपिटल और करेंसी क्या है? इसकी जो हमारी कल हमारी कैपिटल है वो है कोनाक्री, और इसकी जो हमारी करेंसी है वो है फ्रैंक। और यहाँ के जो हमारे पीएम है उनका नाम क्या है? उनका नाम है इब्राहिम अब्राहिम कसोरी फोफोना, ये क्या है हमारे यहाँ के पीएम है, ठीक है। नीचे वाले पॉइंट गिवन है, डिटेल पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो, वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए, ठीक है। अगला पॉइंट नेक्स्ट है हमारे पास, बोलीविया के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who was appointed as a new president of Bolivia. Bolivia के जो हमारे नए प्रेसिडेंट बने हैं उनका नाम क्या है? उनका नाम है हमारे पास लुइस आस, पूरा नाम यहाँ लिखा हुआ है कैटाकोरा। ये है हमारे क्या बने हैं, बोलीविया के नए प्रेसिडेंट बने हैं, ठीक है। अब इसके बारे में नीचे डिटेल गिवन है हमारे पास, अगर पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। मैं आपको इसकी ट्रिक बता देती हूँ। लो बोलती है कैट, लो बोलती है कैट, यानी कि लो और बोल कैट से बनेगा, लो से लुइस, कैट से कैटाकोरा। ये क्या बनी है, यहाँ के प्रेसिडेंट बने हैं। और बोलती से क्या बनेगा, बोलीविया के हमारे क्या बने हैं, ये प्रेसिडेंट बने हैं, ठीक है। अगला, जहाज रानी मंत्री श्री मनसुख मंडाविया जी ने हाल ही में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू हुई थी के, के director port entry that is DPE सुविधा का उद्घाटन किया। चिदम्बरनार पोर्ट ट्रस्ट, ये बंदरगाह कहाँ पे है, इस बंदरगाह की बात की जा रही है वो कहाँ पे है। The shipping minister Shri Mansukh Mandaviya ji recently inaugurated the direct port entry facility Chidambaram port trust. VO क्या है हमारे पास, इसका पुटुआ पोर्ट का नाम है। और ये कैसे हुई थी, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू हुई थी। और ये पोर्ट है कहाँ पे, ये कहाँ पे, तमिलनाडु के अंदर है, ठीक है। सबसे पहले तमिलनाडु की बात हो रही है तो तमिलनाडु के हमारे जो सीएम हैं, जिसका नाम मैं आपको अभी बता चुकी हूँ, जिनका नाम क्या है, पलना स्वामी जी, के पलना स्वामी जी। और यहाँ के अगर गवर्नर की बात करूँ तो गवर्नर का नाम क्या है, तमिलसई सुंदरराजन। तमिलसई सुंदरराजन क्या है, यहाँ के गवर्नर है, ठीक है। अब इसकी डिटेल देख लेते हैं। इन्होंने इनॉग्रेट किया है, तमिलनाडु के अंदर किया है। ये क्या करेगा, this will help in increasing ease of doing business for the exporter as well as the facility will bring efficiency and reduce dwell time, lower traffic cost, improve the competitiveness of shipper in the trade, uh, international trade. अब डीपीई फैसिलिटी क्या है, would enable direct movement of containers from factories without intermediate handling any container freight uh, station, thus facilitating the shippers to get in the factory stuffed export directly to the container terminal on 24/7 basis पे। ये the facility है created in an area of one eighteen thousand three hundred fifty seven square meter पे inside the truck parking terminal which was developed under the Sagarmala for issuing custom clearing clearance of export cargo, factory stuff and reseal containers. Detail यहाँ गिवन है, पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो, वैसे हमारे पास इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अच्छा, इसकी ट्रिक बता देती हूँ। इसकी ट्रिक है हमारे पास, मन से पोर्ट बना तमिल में, मन से पोर्ट बनाओ तमिलनाडु में जाकर, यानी कि मन से क्या बनेगा, मनसुख मंडाविया जी ने पोर्ट से डायरेक्ट पोर्ट जो एंट्री फैसिलिटी है, जो वी ओ चिदम्बरम पोर्ट ट्रस्ट के लिए बनाई गई है। वो कहाँ पे है वो पोर्ट? वो है तमिलनाडु के अंदर है। ठीक है, अगला, हर साल भारतीय सेना द्वारा इन्फेंट्री दिवस के रूप में वर्ष के किस दिन मनाया जाता है? Which day of the year observe as the infantry day by the Indian army every year? और ये दिन मनाया जाता है 27 अक्टूबर को। 27 को हम कौन सा मनाते हैं? ऑडियो विजुअल डे भी मनाते हैं, याद रखना, उसको भूलना नहीं है। ठीक है, और 24 को कौन सा था हमारे पास? डिप्लोमेट्स का डे था। अब इसके बारे में डिटेल देख लेते हैं। The Chinar Corps celebrated the seventy fourth, इस बार का सेवेंटी फोर्थ इन्फेंट्री डे मनाया गया 27 अक्टूबर को to honour the supreme sacrifice of the gallant soldiers in fighting the Pakistani invaders in Jammu and Kashmir. History क्या है, ये दिल, ये दिन किस लिए मनाया जाता है? As a remembrance of the first military event of independent India when the first जो बटालियन है Sikh regiment of Indian Army fought battle to accomplish victory over the first attack on the Indian soil by the Pakistan Army and the Lashkar invader. और ऑन 27 अक्टूबर 1947 को ये दिन हम मतलब हुआ था कुछ, जिसके कारण से ये दिन कब मनाते हैं हम? 27 अक्टूबर को मनाते हैं। ठीक है, अगला पॉइंट, भारत अमेरिका दो प्लस दो मंत्री स्तरीय संवाद वार्षिक कार्यक्रम के किस संस्करण में थे? The India US plus two ministerial dialogue was which edition of the annual event? और इस बार का जो एडिशन था वो कौन सा था? थर्ड एडिशन था। Indian side at the talk will be represented by हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर सुब्रमण्यम जयशंकर जी और हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने इस साइड से, हमारे इंडिया की साइड से इस मीटिंग को रिप्रेजेंट किया है। और यूएस की साइड से मार्क पोम्पियो और defence secretary Mark T Esper will arrive here on Monday. Third edition हुआ टू प्लस मिनिस्ट्रियल डायलॉग का, just a week ahead of American presidential election के उससे पहले and the midst of the Indian festering border of China. ठीक है, अगला, जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने जनजातीय कल्याण के लिए दो केंद्रों को लॉन्च करने के लिए art of living that is A O L foundation के साथ समझौता किया है। दो सीईओ का उद्घाटन किन राज्यों में किया गया है? The Ministry of Tribal Affairs has tied up the Art of Living Foundation to launch two centre of excellence for tribal affairs. The two centres जो है ये किसने कहाँ पे इनॉग्रेट किए गए, गए किए गए महाराष्ट्र और झारखंड के अंदर किया गया और किसके द्वारा किया गया? अर्जुन मुंडा जी के द्वारा, जो कौन है हमारे हमारे ट्राइबल अफेयर्स के मिनिस्टर हैं। ठीक है, Shri Arjun Munda ji will launch two centre of excellence for tribal affairs in collaboration with किसके साथ? मिनिस्टर ऑफ ट्राइबल अफेयर्स और आर्ट ऑफ लिविंग के साथ थ्रू वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। और ये कब किया गया? Gurudev Shri Shri Ravishankar ji art of living grace the occasion. The first initiative जो है इसका क्या था, ये लॉन्च किया जाएगा पान डिस्ट्रिक्ट के अंदर पहली बार 30 ग्राम पंचायत को कवर करेगा, one fifty, 150 विलेजेस को कवर करेगा झारखंड के। In creating awareness among elected representative of PRI about various tribal acts और रूल्स इन बताए जाएंगे। Welfare, welfare scheme available for these tribals and help them getting access of these schemes. The model is designed to create youth volunteers among the tribal youth by giving them person, personality development training दी जाएगी।
Sense of social responsibility among them and thereby creating the tribal leader who will work for their community in spreading this awareness. Second क्या किया जाएगा, अबाउट ट्रेनिंग हम इसमें देंगे 10,000 ट्राइबल फार्मर्स को इन औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट के अंदर, महाराष्ट्र के अंदर, on sustainable natural farming based on go Adhirath farming techniques दी जाएंगी। Farmer will be help in getting the organic certification, उनको उनको हासिल करने में हेल्प की जाएगी and marketing opportunities will be available to them to make each of them आत्मनिर्भर ट्राइबल फार्मर। ठीक है, उनको आत्मनिर्भर बनाने के लिए किया जाएगा। अब इसकी ट्रिक देखते हैं। राष्ट्र में, राष्ट्र में झाड़ में जाओ तुम ट्राइबल एरिया में, राष्ट्र में तुम झाड़ में जाओ ट्राइबल एरिया के, यानी कि महाराष्ट्र और झारखंड के अंदर क्या किया गया है, जो हमारी ट्राइबल मिनिस्ट्री है उन्होंने आर्ट ऑफ लिविंग के लिए आ, के साथ समझौता किया है और यहाँ पे क्या किया है, दो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस जो है ट्राइबल वेलफेयर के लिए इनॉग्रेट किए गए हैं। ठीक है, अगला 2020 ब्रिक्स संसदीय मंच पर भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किसने किया? Who led the Indian delegation at the 2020 BRICS parliamentary forum? और ये किसने किया? ये किया है ओम बिरला जी ने, जो कि है हमारे स्पीकर हैं। ठीक है, लोकसभा के स्पीकर हैं। The meeting will be chaired by the Vyacheslav Volodin, जो चेयरमैन है हमारे State Duma of the Federal Assembly of Russian Federation के। Speaker and the member of 5 BRICS parliament namely Brazil, Russia, India, China and South Africa will participate in the forum. जो इस साल की ब्रिक्स पार्टनरशिप की जो मीटिंग की थीम थी वो क्या थी? Partnership in the interest of global stability, general safety and innovative growth, that is parliamentary dimension. ये इस पे क्या डिस्कशन की गई? Will also discuss improvement in the quality of life of people of BRICS countries, preparation of legislative initiative in the area of public health care, social protection of citizens during COVID-19 pandemic, economic rehabilitation in the post-COVID period, including the support measure to MSMEs and the development of distant regions and the development of the future parliamentary cooperation among BRICS countries. अच्छा, ये मीटिंग हुई कहाँ है? ये कहाँ पे हुई है? ये हुई है रशिया के अंदर। रशिया के अंदर ये हुई है। रशिया की हमारी कैपिटल क्या है? रशिया की हमारी कैपिटल है मॉस्को। रशिया की हमारी करेंसी क्या है? रशिया की करेंसी रूबल है। रशिया के हमारे जो प्रेसिडेंट है उनका नाम क्या है? उनका नाम है व्लादिमीर पुतिन जी। ठीक है, चलो अगला पॉइंट। अगला हमारे पास अंतरराष्ट्रीय एनिमेशन दिवस कब मनाया जाता है? When is international animation day observe? ये दिन मनाया जाता है 28 अक्टूबर को मनाते हैं, हर साल 28 अक्टूबर को मनाया जाता है। ये दिन किस लिए सेलिब्रेट किया जाता है? The art of animation and also recognise the artist, scientist and technicians behind animation. ये इस बार का हमारा नाइनटीन्थ इंटरनेशनल एनिमेशन डे था। ये 2002 के अंदर क्रिएट किया गया था by international animated film association के द्वारा।
इस डे के बारे में डिटेल देखते हैं, 2002 में किया गया, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले जो बात आ रही थी हमारे पास इंटरनेशनल एनिमेटेड फिल्म एसोसिएशन, इसके जो हमारे प्रेसिडेंट उनका नाम है सायोको किनोशिता, इसके जो हमारे फाउंडर थे उनका नाम था जॉन हालस, और इसकी फाउंडिंग कब हुई थी 1960 में, 1960 में, कहाँ पे, फ्रांस के अंदर की गई थी, ठीक है। यानी कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, फ्रांस के अंदर है। और ये दिन हम कब मनाते हैं, 28 को मनाते हैं, 28 अक्टूबर को हम दिन मनाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, चलो आज का हमारा लास्ट का पॉइंट था। आज हमने 28 से 30 अक्टूबर की करंट अफेयर्स को कंप्लीट किया है। डिस्क्रिप्शन में आपको मेरा टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, जिसको आप ज्वाइन कीजिए, जहां पे आपको हमारे डेली के अपडेट्स मिल जाएंगे। और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट session के अंदर। Thank you.